अगर ये गियर इस दिशा में घूमता है तो ये गियर किस दिशा में घूमेगा? मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ और मैं वीडियो के अंत में आपको इसका जवाब बताऊँगा। आज हम आपको बताएँगे कि differential गियर ट्रेन कैसे काम करती है, साथ ही ये कहां प्रयोग होता है और हमें इसकी जरूरत क्यों है। और इसे अच्छी तरह से देखने और समझने के लिए आप अपना मॉडल खुद तैयार कर सकते हैं। आप मेरी डिजाइन फाइलें मुफ्त में डाउनलोड कर सकते हैं और उसे पीसीबी वे के जरिए 3डी प्रिंट कर सकते हैं, जिन्होंने इस वीडियो को स्पॉन्सर भी किया है। इसके लिए लिंक नीचे दिए गए हैं। Differential गियर ट्रेन कुछ ऐसी दिखती है और हम उन्हें आमतौर पर रियर व्हील ड्राइव कार के पिछले दो पहियों के बीच लगे हुए देख सकते हैं। फ्रंट व्हील ड्राइव कार में ये आगे के दो पहियों के बीच तथा फोर व्हील ड्राइव कार में एक आगे और एक पीछे होता है। हालांकि इस वीडियो में सरलता के लिए हम रियर व्हील ड्राइव कार का उदाहरण लेंगे। तो हमें इसकी जरूरत क्यों होती है? जब कार सीधी रेखा में चलती है, इंजन ड्राइव शाफ्ट के जरिए differential में पावर देता है, जो पिछले दो पहियों के बीच इस पावर को बांट देता है। इस वजह से कार आगे बढ़ती है और इसीलिए सभी पहिए एक ही समय पर एक ही गति से चलते हैं। हालांकि जब कार घूमती है, आगे के दो पहियों की दिशा बदलती है, लेकिन पीछे के दो पहिए अपनी जगह पर रहते हैं। अब पहिए अलग-अलग दूरी के पाथ पर चल रहे हैं। अंदर का पाथ बाहरी पाथ से छोटा होता है, इसलिए बाहरी पहियों को उतने ही समय में अधिक दूरी तय करनी पड़ती है और इसका मतलब है कि उन्हें तेजी से घूमना पड़ता है और पिछले पहिए अलग गति से घूमेंगे। इस differential के कारण ही पहिए अलग-अलग गति पर घूम पाते हैं। यदि इसे इंस्टॉल न किया जाए तो पहिए किनारों पर समान गति से घूमेंगे, जिससे टायर फिसलेंगे और घिस जाएंगे। कार को संभालना कठिन हो जाएगा, यहां तक कि अधिक बल लगने से एक्सल टूट भी सकता है। इसलिए पिछले पहियों को अलग गति पर घूमने दिया जाता है, जिससे ऐसा न हो। हम differential के इस बेसिक मॉडल में देख सकते हैं कि यदि मैं एक पहिए को रोक दूं तो भी दूसरा घूमता रहेगा। इसे open differential कहते हैं। पर इसके साथ समस्या यह है कि यदि एक पहिया किसी चिकनी सतह जैसे बर्फ पर चल रहा हो तो इंजन की लगभग सारी पावर कम रेजिस्टेंस वाले पहिए में चली जाएगी और गाड़ी अटक जाएगी। इसे दूर करने के लिए हम limited slip differential का प्रयोग करते हैं। इस वीडियो में हम बाद में देखेंगे कि यह कैसे काम करता है। आप हमारे ऑल्टरनेटर वीडियो में देख सकते हैं कि कार इलेक्ट्रिसिटी कैसे उत्पन्न करती है। इसके लिए लिंक नीचे दिए गए हैं।
आइए रियर differential के मुख्य पुर्जे देखते हैं। इसमें पहले एक मुख्य हाउसिंग होती है, जिसके अंदर सारे अंदरूनी कंपोनेंट्स होते हैं। केसिंग पर कहीं हटाई जा सकने वाली एक प्लेट होती है, जिससे अंदर के गियर्स तक पहुँचा जा सकता है। केसिंग सड़क के कचरे को अंदर आने से रोकती है, जिससे गियर्स को कोई नुकसान न पहुँचे। हाउसिंग के अंदर ऑयल भी होता है, जो गियर्स को चिकनाई पहुंचाता है और घिसने से बचाता है। अगर मुख्य हाउसिंग को हटा दें तो हम देख सकते हैं कि एक्सल से कई गियर जुड़े हुए हैं। सहज रोटेशन के लिए इसमें कई बियरिंग भी लगे होते हैं। इंजन इनपुट गियर के ज़रिए पावर देता है, जिसे ड्राइव पिनियन गियर भी कहते हैं। पिनियन गियर रिंग गियर से जुड़ा होता है, जो इससे कहीं बड़ा है। ध्यान दें कि गियर्स में घुमावदार खांचे बने हैं। ये सीधे भी हो सकते हैं, लेकिन घुमावदार खांचा से संपर्क में आने वाली सतह बढ़ जाती है। इस उदाहरण में हमारे पास 43 रिंग टीथ और 11 पीनियन टीथ हैं। इनका अनुपात 3.9 से 1 का है। अनुपात कम होने से ईंधन की क्षमता बढ़ जाती है, लेकिन एक्सेलरेशन यानी त्वरण कम हो जाता है। इसलिए कार डिजाइनरों को यह बात ध्यान में रखनी चाहिए। रिंग गियर differential केसिंग पर लगा होता है। फिर ये दो छोटे अंदरूनी गियर्स को सपोर्ट करता है, जिसे स्पाइडर गियर कहते हैं। स्पाइडर गियर अक्सर एक छोटे धातु के शाफ्ट से जुड़े होते हैं। जब रिंग गियर घूमता है तो स्पाइडर गियर समान अक्ष पर घूमता है। हालाँकि स्पाइडर गियर अपने खुद के अक्ष पर भी घूम सकते हैं। हम बल को बराबर बांटने के लिए दो स्पाइडर गियर्स का प्रयोग करते हैं। स्पाइडर गियर आगे दो और गियर्स से जुड़ते हैं, जिन्हें साइड गियर्स कहते हैं। एक बाएँ व्हील एक्सल से और दूसरा दाएँ व्हील एक्सल से जुड़ा होता है। स्पाइडर गियर पहियों में टॉर्क और रोटेशन भेजते हुए भी एक्सल को विभिन्न गतियों पर घुमा सकता है। आइए देखें ये कैसे काम करता है। आप हमारे पिछले वीडियो में देख सकते हैं कि स्टार्टर मोटर और कार बैटरी कैसे काम करते हैं। इसके लिए लिंक नीचे दिए गए हैं। आइए देखते हैं कि open differential कैसे काम करता है। इंजन पिस्टन को पावर देता है, जो ऊपर और नीचे की ओर चलता है तथा कैम शाफ्ट को घुमाता है। यह क्लच से होकर ट्रांसमिशन में जाता है। फिर पावर ट्रांसमिशन के अंदर चुने हुए गियर्स से होकर ड्राइव शाफ्ट में चला जाता है। ड्राइव शाफ्ट इसे कार के पिछले differential में ट्रांसफ़र कर देता है। यहाँ से ये दोनों पिछले पहियों में बढ़ जाता है। हमने अपने पिछले वीडियो में ट्रांसमिशन के बारे में विस्तार से समझाया है। लिंक नीचे दिए गए हैं।
Differential के अंदर देखने पर ड्राइव शाफ्ट पिनियन गियर से जुड़ा है। ये सीधे रिंग गियर से जुड़ा है, इसलिए गियर शाफ्ट पिनियन गियर को घुमाता है जो रिंग गियर को घुमाता है। रिंग गियर के घूमने पर केसिंग भी घूमनी चाहिए। इससे स्पाइडर गियर्स जुड़े हुए हैं, इसलिए केसिंग के साथ वो भी घूमते हैं। यदि कार सीधी रेखा में चल रही है तो पिछले दोनों पहियों पर बल समान होगा, तो स्पाइडर गियर्स अपने अक्ष यानी एक्सिस पर नहीं घूमेंगे, क्योंकि वे केसिंग के साथ घूम रहे हैं। वे टॉर्क को साइड गियर्स में ट्रांसफर कर देते हैं, जिससे साइड गियर घूमने लगते हैं, जो फिर एक्सल और टायर को घुमाते हैं और कार आगे बढ़ती है। साइड गियर्स और स्पाइडर गियर्स समान गति और रिंग गियर की दिशा में घूमते हैं। यदि कार को उठाकर अंदर देखें कि हम देख सकते हैं कि सभी गियर अपने अक्ष पर घूम सकते हैं। यदि आप पहियों को हाथ से घुमाएं तो आप एक पहिया घुमा सकते हैं, दूसरा नहीं घूमेगा। आप दोनों पहियों को साथ में घुमा सकते हैं या आप दोनों को विपरीत दिशा में भी घुमा सकते हैं। जब कार दाएँ मुड़ती है, बाएँ पहिए, एक्सल और साइड गियर को तेज गति से घूमना चाहिए तथा दाएँ पहिए, एक्सल और साइड गियर को धीमी गति से घूमना चाहिए। मुड़ते समय पहिए आगे की ओर घूम रहे हैं। बायां गियर तेजी से घूम रहा है, जिसके कारण स्पाइडर गियर्स भी घूमता है और दायां गियर धीमा हो जाता है। साइड गियर्स के बीच गति का अंतर इनवर्सली प्रोपोर्शनल यानी व्युत्क्रमानुपाती होता है। आइए देखें इसका क्या मतलब है। सीधे चलने पर दोनों पहिए मान लीजिए 300 आरपीएम पर चल रहे हैं, लेकिन दाएँ मुड़ने पर बायां पहिया 360 आरपीएम पर घूमेगा, जबकि दायां पहिया 240 आरपीएम पर घूमेगा। जब एक बढ़ता है तो दूसरा घट जाता है। इनका अंतर व्युत्क्रमानुपाती है। इसे समझने का सबसे अच्छा तरीका अपना खुद का मॉडल बनाना, जिससे आप इसे स्वयं काम करते हुए देख सकें। मैंने ये डिजाइन खुद बनाई है। आप मेरी डिजाइन फाइल मुफ्त में डाउनलोड कर सकते हैं। आप उन्हें 3डी प्रिंट कर सकते हैं या उससे भी आसान है कि फाइल को पीसीबी वे पर अपलोड कर दें, जिन्होंने इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है। वे आपके पुर्जों को 3डी प्रिंट करेंगे और उन्हें आपके पास डिलीवर कर देंगे। उनकी वेबसाइट आपको कंपोनेंट का प्रीव्यू दिखाती है। फिर आप बस मटेरियल पसंद करते हैं और ऑर्डर दे देते हैं। फिर कंपोनेंट पोस्ट से आपके पास भेज दिया जाता है। और देखिए ये कितना बढ़िया है, खासतौर से मेरे घर पर 3डी प्रिंट किए हुए वर्जन की तुलना में। मैं इससे काफी प्रभावित हूं। फिर हम कंपोनेंट असेंबल करते हैं, ये जानने के लिए कि ये कैसे काम करता है। मैं मॉडल के साथ खेल भी सकता हूं। चीजों को प्रैक्टिकल करके सीखने से बेहतर कुछ भी नहीं है। तो मैं नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, उसे जरूर देखें। वे 3D printing, CNC, injection moulding, यहां तक कि शीट मेटल फैब्रिकेशन आदि सब कुछ प्रदान करते हैं। शुरुआत करने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें और अपना खुद का differential मॉडल बनाएं।
open differentials के साथ समस्या है कि वे कम घर्षण वाले पहिए पर पावर ट्रांसफर कर देता है, जिससे पहिया फिसलता है, और ये ऐसी स्थितियों के लिए बिल्कुल ठीक नहीं जहां बर्फ जैसी सतह पर गाड़ी चलानी हो। इसलिए हमें थोड़ी अलग डिजाइन चाहिए जो कम घर्षण वाले पहिए की फिसलन को कम कर सके। इसलिए हम limited slip differential का प्रयोग करते हैं। क्लच आधारित ये संस्करण बहुत आम है, इसलिए हम सीखेंगे कि ये कैसे काम करता है। limited slip differential में समान कंपोनेंट्स ही होते हैं: drive pinion, ring gear, casing, spider gears, side gears और एक्सल। हालांकि कुछ अतिरिक्त पार्ट भी होते हैं। हर साइड गियर्स के पीछे क्लच पैक होता है, जिसमें दो अलग-अलग डिस्क की कई परतें होती हैं। हमारे पास क्लच फ्रिक्शन प्लेट्स और क्लच डिस्क्स होती है। क्लच फ्रिक्शन प्लेट्स की सतह की बनावट कुछ ऐसी होती है जिससे यह घर्षण यानी फ्रिक्शन को बढ़ाती है। डिस्क का कुछ हिस्सा बाहर की ओर निकला हुआ होता है। ये differential के खांचों में फिट हो जाते हैं। जब रिंग गियर घूमता है तो ये केसिंग को घुमाता है और क्लच फ्रिक्शन प्लेट्स भी घूमती है। क्लच डिस्क्स धातु की शीट होती है जिनके अंदर के किनारों पर दांत कटे होते हैं। ये साइड गियर की स्प्लाइन में फिट हो जाते हैं और दोनों इंटरलॉक हो जाते हैं। जब साइड गियर घूमता है तो क्लच डिस्क भी घूमती है। हालांकि clutch friction plates side gear की स्प्लाइन के साथ इंटरलॉक नहीं होती है और वे इसके चारों ओर घूमती है। ये दोनों डिस्क क्लच पैक बनाने के लिए हर साइड पर ऑल्टरनेट तरीके से लगी होती है। बीच में एक स्प्रिंग डाली जाती है जो हल्का बल लगाती है, जिससे साइड गियर्स क्लच पैक्स को दबा देते हैं। क्लच प्लेट्स का घर्षण वाला मटेरियल क्लच डिस्क्स को पकड़कर रखता है। इससे दोनों अस्थायी रूप से आपस में जुड़ जाते हैं। हालांकि यदि पहिए पर निश्चित बल या टॉर्क लगाएं तो दोनों डिस्क इस अस्थायी जॉइंट को तोड़ देंगी और एक दूसरे पर से फिसल जाएंगी। जब कार मुड़ती है, पहियों की गति बदल जाती है। यह अस्थायी जॉइंट को तोड़ने के लिए पर्याप्त बल प्रदान करती है, जिससे साइड गियर्स अलग-अलग गति में घूम पाते हैं। वैसे मुख्य केसिंग समान गति पर ही घूमती रहती है। हालांकि जब कार सीधी रेखा में चलती है, क्लच पैक के बीच का घर्षण अस्थायी रूप से साइड गियर्स को लॉक कर देता है, इसलिए वे समान गति पर घूमते हैं। मुख्य केसिंग उसके साथ घूमती है और धक्का देने वाला बल प्रदान करती है। limited slip differential में जब कार बर्फ जैसी फिसलन वाली सतह पर चलती है तो इंजन का पावर दोनों पहियों में बढ़ जाता है, जिससे कार को थोड़ी पकड़ मिल जाती है और वो आगे बढ़ पाती है। लेकिन open differential में ऐसा संभव नहीं है, इसलिए कार अटक जाती है।
वीडियो की शुरुआत में मैंने पूछा था, यदि ये गियर इस दिशा में घूमता है तो ये गियर किस दिशा में घूमेगा? इसका जवाब ये है। हालाँकि हमने वीडियो में सीखा है कि ये open differential है, इसलिए इस गियर को अपनी जगह रोका जा सकता है और बाकी सभी गियर घूमते रहेंगे। क्या आपने इसे ठीक से समझ लिया है? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएँ। automotive engineering के बारे में सीखते रहने के लिए ये वीडियो देखें और हमें Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, TikTok और Engineering Mindset डॉट कॉम पर फॉलो करना न भूलें।